दोस्तों जया मसी आप सभी का प्रभुयेश्य मसी के नाम में बहुत-बहुत स्वागत है फाइव मिनुन्स बाइबल सड़ी विद पास्टे देन राच के आज के स्वेशे पे आज के इस प्रोग्राम को देखने के लिए उसके पहले मैं आपको जल्दी से याद दिला दो अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं आपने अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से सब्स्राइब कर ले दोस्तों और मैं चाहता हूं कि आपको करना क्या है, सब्सक्राइब करना है, साथी68 आईकन बेल प्रेस करना है, ताकि मेरे मैसेजेजेस अब लोड रोते हैं, आप उसको जली से देख सकते हैं, मेरे पेड़ को लाइक कर लिजे, वहां से मैं लाइक आता हूं, और आपको जो है मेरे पेच में जाना है और वो थम को प्रेस करना है मसी मंतन बैटक वाटसप ग्रूप स्टार्ट हो चुका है दोस्तो साड़े 600 से भी जाता लोग जुड़ चुके हैं इसकी पहली बैटक मुंबई से हम करेंगे और जब आप सदर से बन जाओगे तो आपको इंफर्मेशन मिल जाएगा इस मोहीम को गलत सिक्षाओं के प्रति हम कैसे चलाएंगे और आगे काम कैसे करेंगे तब तक के लिए आपको करना क्या है आपको इन में से किसी नंबर पर कॉल करना है और आपको हमारे सदर से बन जाना है वाटसप ग्रूप के और सुबा दस से रात को नौ बजे तक ही आपको कॉल करना है चलिए दोस्तो आज का विशे आपके बीच में रखने जा रहा हूँ बड़ा दिल्चस्प है आपको पता चली गया होगा क्या आपने YouTube का जो पोस्त है वो पड़ लिया होगा अज क्या विशे है यह आपको सही सिख्षा देने की खरा सिक्षा देने की और आप तक जो है बिब्लेकली सही त रिके से आप तक के बीच में यह बातों को लाने की कई कॉल्स आते हैं कई मैसजिस आते हैं उठाते हैं लेकिन मैंने जरूरी समझा कि आप सभी के बीच में ये वीडियो बनाओं मेरे 26 साल के मिनिस्ट्री में मैं पहली बार इस विशे पे बात कर रहा हूं और मुझे खुशी है कि मैं आप सभी तक सही जानकारी पहुंचा पा रहा हूं वचन के मध्यम से ना दोस्तो चल रही है ओल्टेस्मेंट के कुछ वचन को उठा कर जो की कहते हैं कि जी हां हम शरापी सकते हैं कुछ प्रचारक हैं कुछ बिशप से कुछ रेवरेंट से नैशनली इंटर नैशनली और वो जो है आउट आफ कॉंटेक्स जाकर बाइबल के वचन को उठा कर तोड़ तुपी आकर क्योंकि परमेश्वर तेरे कामों से प्रसन है इसको उठाते हैं अब सुलिमान राजा ने इसको क्यों लिखा क्या क्या परिस्ति ती उसका लिखने का मकसद क्या था वह किसको लिख रहा था कम से कम यह साबित तो हो जाता है तकि वह आपके लिए और मेरे लिए नहीं लिख रहा है बाइबल के अंदर बहुत सारे स्क्रिप्चर से फांसी लेना लिखा हुआ है दोदो शादिया करना लिखा है तो क्या हम लोग आज करते बैठे जी नहीं तो पड़ते वक्त में ध्यान देना है किसको लिखा है कब लिखा है क्या वो आज हम पर लागू हो क्योंकि वचन हमें सपोर्ट करते हैं मैंने तो केवल तीम रखा है और भी बहुत सारे वचनों का सहरा लेते हैं कि कभी कभी पी सकते हैं थोड़ा थोड़ा पी सकते हैं कई रीजन देते हैं वो पीने के ना दोस्तों इसको देके कुछ लोग कहते हैं बीर पी सकते हैं क्यो है red wine پी सकते हैं और Bible के अंदर से eg caso में羅 benefit सकते हैंब य pretend कहां से मुझे नहीं पता इसमें कितना percentage alcohol है मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता अभिये कैसे बनता आजंग की तारिक में मुझे नहीं पता लेकिन जब Bible की बात कर रहे हो तो वहाँ पर लिखा है वह अंगूर का जूस था soldierly güụुस था अगर वो ग्रेप जूस था तो मैं इजाज़ता हूं अंगूर का जूस पी ओ लेकिन मैं red wine की इजाज़त नहीं देता हूं कुछ वोग कहते हैं कि red wine थोड़ा पी सकते पूछा गया कैसे तो वो कहते हैं कि इस वचन के वसीले से कौन सा पहला तीमोथी पांच का तेइस में पालूस ने तीमोथी को कहा था कि भविश में केवल जल ही का पीने वाला नार पर अपने पेट और अपने बार-बार बिमार होने के करण अभी मुझे नहीं पता कि वो बिमार क्यों होता था हो सकता है फानी का घलत पानी के चलते हैं कि पानी के जिकर है यहां पर अब उसके पास में ऐसी कोई बीमारी थी इसका नाम है तिमोति अब यह तिमोति को लिखा है तो तीमोति तक रखी आप तक क्यूं लेकर है मुझें तक क्यूं लेकर रहे हैं और दूसरों पर क्यों थोप रहे हो क्योंकि बाइबल में ऐसी घटना हुई है तो आप जो है पी लिया करो तो बाइबल के अंदर है यरिकों की दिवार गिरी है तो क्या तुम जाकर चाइना का वाल गिरा दे हुए नहीं सर ऐसा नहीं कर सकते हैं इसलिए आपको समझना है वापस कहता दाकरस कौन सा है आपको वीडियो के अंतर तक कल्फर्म या क्लियर हो जाएगा कि कि मैं उसकी भी खुलासा करने जा रहा हूं ना इसको देखे लेकिन होल टेस्मेंट में अगर ऐसे वचन है कैसे जैसे पी सकते तो ऐसे भी वचन है जहां लिखाए कि पीना पीना श्राप है गलत है और वहां है ये शाय पांच का बाइस में लिकाए कि हाए उन पर जो दाकमदू पीने वीर पीने में वीर और मदिला को तेज बनाने में बहादूर है मतलब जो पीता है उस पर भी श्राप जो बनाता है उस पर भी श्राप आप सोचके देखे ना इ एक पी सकते हैं दूसरा नहीं पी सकते हैं ना इसको देखें दोस्तो एक अंगूर का जूस है और दूसरा अंगूर के जूस से अलकॉल बनता है अब आपको समझना होगा कि उस वक्त का देखें मैं कहां की बात कर रहा हूं कम से कम चार हजार साल पुरा नहीं येशु के के 2-2,000 साल पुरानी बात को अगर बाइबल रिकॉर्ड करती है और आप उस को ठाकर लेकर आकर अगर आप ये कहोगे कि अंगूर का जूस का मतलब है दारू और दारू का मतलब है अंगूर का जूस आप कैसे 30 में एक है नू के साथ उसने शराप पी और उसके बच्चों ने कुछ गलत करा दुस्सा है लूत उसने शराप परी पी और उसके बच्चों ने उसके साथ में गलत करा यह दोनों ने शराप पिया था और इसको कहते हैं अंगूर का जूस नहीं पिया था साब यह नशा था व शमा करें यह जो स्टॉंग्स है 3196 आपको हर जगे पर यही स्टॉंग्स मिलेगा उत्पती से मलाकी तक जब जब आप कोई दाकरस वाइन का जिकर पढ़ोगे तो आपको यही टांसलेशन मिलेगा ना दोस्तों इसको देखें इन दोनों को बाइबल में वाइन ही लिखा गय जैसे आपको यह दिख रहा है तो आप समझ गए होंगे पासरे डैनियल यह तो मीट है मटन है मास है और यह रहा तरकारी वेजिटेबल सबजी जिसको आप लोग कहते हैं अब आप सोच रहोंगे कि मैं आपको यह क्यों दिखा रहा है मेरे साथ में बने रहे थोड़ा वक् का 39 में परमेश्वर ने इन दोनों को नाम क्या दिया बड़े द्यांस सो नेगा लिखता है परमेश्वर ने कहा सुनो जितने बीज वाले चोटे-चोटे-चोटे पेड़ सारी पृत्वी पर अउपर हैं जितने वरुक्ष मैं बीज वाले फल होते हैं वे सब मैंने तुमक भी जगे पे आपको यह मीट नहीं दिखेगा इन सभी जगे पे आपको यह दिखेगा और इसलिए हिंदी ट्रांसलेशन कहता है यह भोजन है लेकिन आप जाना चाहोगे English में कहता है English में कहता है to you it shall be for meat इसका मतलब है यह आपके लिए meat है तो इसका मतलब है कि जिसको आप सबजी कहते हो Translation में आपकी ही Bible में उसको लिखा गया English में King James Version में कहता है meat है meat अब आप सोच के देखिए तो इसका मतलब है ना इसको देखे लेवेवेवस्ता उसका दो का एक लेवेटिक्स चैप्टर 2-1 कहता है कि जब कोई यवा के लिए अनबली का चड़ावा चड़ाना चाहे तो वह मैदा चड़ाए उस पर तेल डालकर उसके उपर लोबान चड़ाए लेकिन English में क्या कहता है and when any will offer a meat offering unto the Lord इसका मतलब है meat अब आप देखिए सबजी को भी meat ये बीच को भी meat गेहू को भी meat तो इसका मतलब है कि दाकरस में आप जब जब पढ़ते हो तो हर एक translation वो चाहे अंगूर का juice हो तो उसको भी translation दाकरस है अगर आप दूस्सा कोई पढ़ते हो तो इसको भी translation है लेकिन पढ़ते वक्त में कौन सा चीज कहां पर आपको ये देखना बहुत जरूरी है दोस्तों आपको ये पता चल गया होगा इसको कहते हैं भुटा English में कहते हैं कौन अब आपको पता चल गया होगा कि इसको कौन कहते हैं और इसको कहते हैं गेहूं लेकिन English में कहते हैं वीट तो दोनों को अलग-अलग नाम है लेकिन आपको एक छोटा सा जटका देता हो Old Testament में हर दाने को कौन ही कहते थे वो चाहे भुटा हो वो चाहे गेहूं और इसको जो है कौन कहते थे ना दोस्तो यहना की किताब उसका 12 का 24 में अगर आप पढ़ोगे येश्व ने क्या का पता है मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ कि जब तक गेहूं का दाना तो इसका मतलब है गेहूं का बात हो रहा है लेकिन आपको पता इंगलिश में क्या लिखा है गेहूं नहीं लिखा है इंगलिश में लिखा है कौन तो इसका मतलब है ये है कौन ये है कौन भुटा और ये है गेहूं तो इसको wheat कहते है उसको कौन कहते है लेकिन जब translation हुआ तो हर एक दाने को किया लिखा गया है कौन वैसे ही आपको समझना होगा कि दाकरस कौनसा दाकरस आप उसको कैसे استعمال करते हैं आप उसको कैसे use करते हैं यह शब्द को पढ़ लीजे ये शब्द को पढ़ लिजे कहता है मैं प्यार करता हूँ अब जरा शब्द को देखे ये जो शब्द ना प्यार जैसे ही आप कहते हैं मैं प्यार करता हूँ एक ही शब्द है आपको पूछा जाए आप अपने परिवार से प्यार करते हैं तो आप कहेंगे जी हाँ मैं अपन किस तरीके से इस्तेमाल करोगे, वो important है शब्द change नहीं होगा, शैली change होगी मेरे कितने परचार में मैं आपको सिखा चुका हूँ बता चुका हूँ कि सटीक क्या होता है व congressional क्या होता है, टॉंट क्या होता है ताना मारना क्या होता है यह हमें और आपको सीखना बहुत जरूरी है वच्छन को पढ़ते वक्त में भी हमें ध्यान देना बहुत जरूरी है याकूब की किताब यानि कि जेम्स चैप्टर 2 वस्त्री आपको पता यहां पर क्या लिखा है अगर आप हिंदी में पढ़ोगे जो कि मैंने नहीं डाला है हिंदी में लिखा है कि जो सुहावने वस्तर पहनते हैं लेकिन किंग जेम वर्चन क्या कहता है मालू में गे क्लोट्स या गे क्लोटिंग तो गे का मतलब आप समझ क्योंगे अब आपको शायद नहीं पता कि 200 साल या 100 साल या कम से कम 3-4 डेकेट से यह जो शब्द है इसका पूरा का पूरा मतलब फी अलग हो गया है लेकिन एक वक्त था लेकिन एक वक्त था फिस्ट्रीच करिए गा पता चल जाएगा एक का मतलब है कोई अगर आता था याकूब की किताब कहता है याद रखो तो वो यह कपड़े पेन कर आता था लेकिन आज कल क्या बोलते हैं घे का मतलब पूरा गलत होता है आप समझ रहे हैं ज्यादा डीटेल में नहीं जाओंगा लेकिन कुछ शब्द को कैसे यूज करते हैं उस वक्त में कैसे यूज करते थे ये समझना बहुत जरूरी है कहते हैं कि येशु ने दाकरस बनाया लेकिन येशु ने कौन सा दाकरस बनाया अगर आप ये नहीं समझ रहे हो तो आप उसको दारू बोल दोगे लेकिन जब येशु के जमाने में येशु ने दाकरस बनाय मैं रिपीट करता हूँ यह लास पोशन में आगए आप बाइबल में शराप पिना सक्त मना है आए रेखते हैं कुछ वचन पहला पत्रव चार का तीन क्योंकि अन्य जातियों की इच्छा के अनुसार काम करने और लुच्पन और बुरी अभिला शाय मत्वाला पन लेला ख्र तुम धारू पीते थे तुम गलत काम करते थे तुम पीकर सड़क पर पढ़े रहते थे लेकिन ऐसी चीजों को पहलूस कहता है शमाकरे पत्रस कहता है बत बस हुआ अब नहीं करना है ना इसको देखे रोमिय किताब उसका आठ का छे से साथ में शरीर पर मन लगाना तो मृ परमेश्वर से बैर रखना है क्योंकि ना तो परमेश्वर की विवस्ता की आदिन है और ना हो सकता है तो इसका मतलब है जो शारीरिक जीवन जीता है वो परमेश्वर उसे बैर करता है और वो शारीरिक वेकती है याद रखो वो शारीरिक वेकती है शरा पीने वाला शारी मेर्डिख व्यक्तियों दारू पीने वाला रेड़ वाइन यीजिए आप जो भी और बिशट मैं लोगों ओ जानता है दोस्तों कई वर्शिप सेंगर को मरें जानता हूँ जो कहते हैं कि कभी कभी रेड़ वइन य seront सकते हैं कि हम बीर पी सकते हैं occasionally जब एरपोर्ट एरपोर्ट से जब इंटरनेशनल एरपोर्ट से अमेरिका या फिर कई दुस्से कंटीस में जाते 8-8-12-22 गंटा 24-24 गंटा है ना जब एरपोर्ट पे या फ्लेन में बैठते हैं तो एरों से जब लेकर आती है तो कहते हैं कि ना इसको देखे गलितिक किताब उसका पांच का उनिस से किस में कहता है शेरीर के काम तो प्रगट हैं अर्थाद, वेबिचार, गंदे काम, लुचपन, मुर्ती पूजा, टोना, जगड़ा, इर्चा, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, डा लेकिन फिर ये क्या हो गया मत वालापन, लीरा, क्रिडा, अब इसको देखे जो नीचे लिखा, कहता है कि ऐसे ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे, तो इसका मतलब है जो दारू पिएगा, वो स्वर्ग नहीं जाएगा, जो वाइन पिएगा, वो स्वर्ग नहीं जाएगा, ना दोस्तो मैं चाहता हूँ कि आपको मैं फिर से याद दिला दू के परमेश्वर नहीं चाहता, हम किसी प्रकार का नशा करें वो बियर हो, वाइन हो, वटका हो, रेड वाइन हो, आप नहीं पी सकते हैं रिपीट करता हूँ, आप नहीं पी सकते हैं, ये सरासर गलत है, शराप पीना पाफ है पास्ट्री डैनियल, मैं हजार टक का लग टक का करूँगा, जी हाँ, शराप पीना सही गलत है, आप तो फिर सब्जेक के साथ में कल वापस आपके साथ में रूबरू हूँगा तब तक ले जैना सी नमस्ते